बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है change of origin and scale, इसमें जिस तरह मैंने आपको बताया कि जब भी आप मीन फाइंड करना होता है तो उसकी डिफरेंट कैटेगरीज होती है। मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि जी arthematic meaan या average आपने फाइंड करनी है। average हमारे पास बेसिकली क्या होता है कि average is a single value होती है जो कि आपके होल डेटा को रिप्रेजेंट कर रही होती है। अब यहाँ पे मैंने आपको कहा कि अगर आपने arthematic meaan फाइंड करना है तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि डिफरेंट टाइप्स आपके पास आ जाती हैं, जिसमें हमारे पास क्या होता है arthematic meaan में एक तो जब भी हम arthematic meaan फाइंड करें, average फाइंड करें, उसमें एक ग्रुप एंड अनग्रुप डेटा आ जाता है। एक अनग्रुप डेटा होता है। अनग्रुप डेटा स्टूडेंट क्या होता है जिसमें फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व नहीं होती, और ग्रुप डेटा क्या होता है कि जिसमें फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व होती है। जहां पे फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व होगी वो ग्रुप डेटा होगा, जहां पे फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व नहीं होगी वो हमारे पास अनग्रुप डेटा होगा। फिर हमने पढ़ा था जी weighted mean. weighted mean में हमने क्या पढ़ा था कि आपके पास जो वैल्यू आ जाती है वो हमारे पास क्या होती है, उनमें वेट्स गिवन होते हैं या उनमें क्या गिवन होती हैं, जो आपके पास कमोडिटीज है उनकी इंपॉर्टेंस डिस्कस की जाती है कि जो भी आपको कमोडिटीज गिवन है अगर उनका वेट्स गिवन दिया गया, उनकी इंपॉर्टेंस दी गई है, तो वो हमारे पास weighted mean है और weighted mean भी आपको मेंशन किया जाता है। सम टाइम आपके पास क्या आ जाता है शॉर्टकट मेथड arthematic meaan में, वो आप कहते हैं जी आप शॉर्टकट मेथड यूज करो। शॉर्टकट मेथड में भी आपके पास दो तरह के मेथड आ जाते हैं। एक हमारे पास आ जाता है change of origin, एक change of origin scale वाला आ जाता है। Change of origin में हमने क्या करना होता है, एक्स बार जब भी फाइंड करना है इसे हम डी से शो कर रहे हैं, A plus sum of D divided by N। और एक हमारे पास फार्मूला आ जाता है change of origin and scale का, जहाँ पे हमने scale भी लेना होता है, वो होता है A sum of mu divided by N multiply by H। H हमारे पास क्या होता है एज अ scale और ए हमारे पास क्या है as a assume value, origin को शो कर रहा होता है, एज्यूम वैल्यू को शो कर रहा होता है। अब इनमें भी मेन टू कैटेगरीज आ जाती हैं। जब आपको कहा जाता है ना आपका आंसर नहीं डिफरेंस आता है, आंसर वही रहता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा कि आपके पास वो इफेक्ट होगा, लेकिन ज्यादातर मतलब बड़ी वैल्यू जो है वो सेम होगी। अब यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाता है कि यहाँ भी शॉर्टकट मेथड में भी आपने देखें कि अगर आपके क्वेश्चन में फ्रीक्वेंसीज गिवन है then तो आप फ्रीक्वेंसीज अप्लाई करोगे, अगर फ्रीक्वेंसीज नहीं गिवन तो फिर सिंपल। ये फॉर the ungroup data हो गया हमारे पास ये दोनों फार्मूलाज, because इन दोनों में हमारे पास फ्रीक्वेंसीज इन्वॉल्व नहीं है। अगर फॉर the group data है तो फिर हम क्या करेंगे, फॉर the group data फिर हमारे पास फार्मूला मजीद चेंज हो जाएगा। वो हमारे पास क्या हो जाएगा, ए प्लस आपने फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व करनी है एफ डी एंड एन है। अब डी हमारे पास इक्वल होता है एक्स माइनस ए की, ए हमारे पास क्या है Any assume value, assume value और एज्यूम वैल्यू अगर फ्रीक्वेंसीज में, वैसे तो हम कोई भी वैल्यू ले सकते हैं ना, लेकिन अगर फ्रीक्वेंसीज के फार्मूले में है तो आप देखना कि जो सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाली वैल्यू है उसके सामने जो आपके पास एक्स की वैल्यूज है उसको हम एज एज्यूम वैल्यू जो है वो कंसिडर करेंगे। और यहाँ पे हमारे पास फॉर the group data के लिए क्या आ जाएगा, शॉर्टकट मेथड, यहाँ पे हमारे पास फ्रीक्वेंसी इन्वॉल्व हो जाएगी और ये हमारे पास डिस्कस हो जाएगा फार्मूला। और म्यू भी आपको पता है किसके इक्वल होता है, x minus a divide by h के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये हमारे पास डिफरेंट सिचुएशंस जो है आपको फेस करनी पड़ेगी जब आप average for the arithmetic mean find कर रहे हो। और जो शॉर्टकट मेथड है it's a very important method है, उससे रिलेटेड आपको एग्जांपल्स इंशाल्लाह मैं करवाऊंगी। लेकिन ये जो आपके पास mean से रिलेटेड जो पेपर में क्वेश्चंस आ रहे होते हैं ना स्टूडेंट, वो ज्यादातर आपके पास change of origin scale आ रहे होते हैं। अच्छा, इसको शॉर्टकट मेथड कहते हैं, और अगर कहते हैं ना कोडिंग मेथड के जरिए, then आपने म्यू वाला मेथड लगाना है। अगर कोडिंग मेथड शॉर्टकट मेथड कहा जा रहा है तो आप म्यू वाला भी लगा सकते हो और डी भी लगा सकते हो। अगर तो आपके पास अच्छा इसके और भी थोड़ा सा डिफरेंस है, अगर आपको scale दिया गया ना, इंटरवल इक्वल दिया गया, फिर तो आप म्यू का लगा लें। अगर आपको scale नहीं गिवन ना इक्वल, तो फिर आप सिंपल डी वाला फार्मूला लगा लें, शॉर्टकट मेथड आपके पास वो आएगा। समटाइम्स आपको पेपर में सिंपल arithmetic mean से भी फाइंड करने को दे दिया जाता है एंड कहा जाता है कि शॉर्टकट मेथड से भी आप अपने क्वेश्चन को सॉल्व करो and then discuss about the difference between them. तो जो आंसर है वो थोड़ा बहुत अफेक्ट होता है change of origin scale से। आपने properties of the arithmetic mean पढ़ा होगा, जो कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस करवाया है। उसमें हमने यही पढ़ा है कि the mean is also affected by the origin, change of origin, and mean is also affected by the change of scale, कि जो आपका mean है वो अफेक्ट जरूर करता है change of origin and scale होने से। तो जब आप प्रैक्टिकल इसे सॉल्व करते हो, एग्जाम्पल्स करते हो, तो उसमें भी यही आप कंक्लूजन दोगे कि आपका जो mean है वो change of origin and change of scale से अफेक्ट जरूर करता है। तो आपको ये डिफरेंट पहले तो फार्मूलाज आने चाहिए। अगर आपको फार्मूलाज अच्छे तरीके से आते हैं तो आपको एग्जाम्पल सॉल्व करने में किसी भी किस्म का मसला नहीं होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो मैं आपको लेक्चर करवाऊंगी उसमें आपको change of origin and scale से रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स हैं वो सॉल्व करवाऊंगी, शॉर्टकट मेथड से भी एंड कोडिंग मेथड से भी, ताकि आपका जो आपको जो कंफ्यूजन है दूर हो सके। इसको हम शॉर्टकट मेथड कहते हैं, लेकिन अगर कोडिंग मेथड की भी बात आ जाए तो फिर हमने म्यू वाला मेथड लगाना है। और इसमें मुश्किल कुछ भी नहीं है स्टूडेंट, सिंपल क्वेश्चंस हैं। ये दो जो फार्मूलाज हैं जिसमें हम group and ungroup data के लिए करते थे, ये तो ऑलरेडी मैंने आपके साथ डिस्कस भी किए हुए हैं, इनसे रिलेटेड एग्जांपल्स भी कराई हुई हैं, आप जाके देख सकते हो। लेकिन अगर आपको मजीद एग्जांपल्स करनी है तो आप मुझे बता सकते हो, मैं दूसरे बुक से, किसी और बुक से आपको फर्दर और एग्जांपल्स करवा दूंगी। बाकी शॉर्टकट मेथड और कोडिंग मेथड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब पेपर भी आपके पास आ रहा होता है तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पास ज्यादा आ रहे होते हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपको करवाऊंगी। और ये शॉर्टकट मेथड अक्सर पूछे जाते हैं कि यूज क्यों किया जाता है। एक बहुत बड़ी रीजन ये है कि जब हमारे पास जो डेटा है वो बहुत बड़ी वैल्यूज में आए तो हम शॉर्टकट मेथड यूज करते हैं, जो कि आपकी वैल्यूज को शॉर्ट फॉर्म में ले आता है और आप इजीली उसको कैलकुलेट कर लेते हो। तो इस वजह से हम शॉर्टकट मेथड या कोडिंग मेथड जो है वो यूज कर रहे होते हैं। बाकी आपके वहाँ आंसर तकरीबन सेम आएंगे और I hope आपको इस लेक्चर की भी समझ आई होगी। अगर आपको फिर भी किसी भी किस्म की इस टॉपिक में कंफ्यूजन आप मुझसे डिस्कस कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।